Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe Crochet. तो आज हम ये दस्ताने बनाएंगे छोटे बच्चे के लिए। ये मैंने थ्री मंथ से लेकर के सिक्स मंथ के बच्चे के लिए बनाया है, लेकिन आप इसे बड़े आराम से छोटे और बड़े भी बना सकते हैं। तो वो भी मैं वीडियो के बीच बीच में आपको बताती जाऊंगी कि छोटा और बड़ा भी आप किस तरह से बना सकते हैं। तो इसके साथ के मैचिंग के मैंने सॉक्स भी बनाए हैं, देखिए इसकी वीडियो मैंने अपनी चैनल पे अपलोड कर दी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां पर जा कर के देख सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो करना चाहे तो भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, क्योंकि वहाँ पर जो भी चीज़ें मैं बनाती हूँ वीडियो बाद में आती है, लेकिन वहाँ पर मैं फ़ोटो अपलोड कर देती हूँ पहले। और आप जो भी कोई चीज़ बनाते हैं मेरी चैनल पे देख करके, तो वो फ़ोटो भी आप मेरे साथ शेयर करना चाहे तो भी आप मुझे इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं। तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं हम। हमने इसे सोलह डबल क्रोशे से स्टार्ट किया है। अगर आप छोटी बनाना चाहते हैं तो कम लीजिए, अगर बड़ी बनाना चाहते हैं तो इसे ज़्यादा लीजिए। तो इसके लिए पहले हम इस तरह से एक मेजिकल रिंग बना लेंगे। और इसके बनाने के लिए हमें क्रोशिया लिया है थ्री पॉइंट जीरो एम एम का, और वूल हमारी फोर प्लाई है। तो इस तरह से हम मैजिकल रिंग बना लेंगे और इसके बाद अब हम तीन चेन बना लेंगे और इसी रिंग में डाल करके हम पंद्रह बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो तीन की चेन को साथ में गिनेंगे तो ये टोटल हमारे सोलह बार डबल क्रोशे हो जाएंगे। तो इस तरह से आप ये सोलह बार कर लीजिए। तो ये हमने सोलह बार डबल क्रोशे बना लिए। इसके बाद अब हम इसको खींच लेंगे इस तरह से। और अब हमें इस राउंड को जॉइंट करना है स्लिप स्टिच से। पहली चेन में डाल करके हम स्लिप स्टिच कर देंगे और इस धागे को हम खींच करके यहाँ पर अंदर की साइड नोट लगा देंगे। और अब हम यहाँ पर एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और जहाँ पर हमने तीन चेन बनाई इसी जगह पर डाल करके हम फिर से डबल क्रोशा बनाएंगे और अगले वाली चेन में फिर से दो डबल क्रोशा बनाएंगे। एक ही चेन में दो डबल क्रोशा बनाएंगे हम। देखिए तो ये सोलह से हमारे डबल हो जाएंगे, तो ये हमारे बत्तीस हो जाएंगे, थर्टी टू हो जाएंगे। एक चेन में हम हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशा बनाएंगे। तो इसी तरह से ये राउंड आप पूरा कंप्लीट कर लीजिए।
तो देखिए हमारा दूसरा राउंड पूरा हो गया और एक चैन में हमने दो दो बना लिए और हमारे पास बत्तीस डबल क्रोशे है दूसरे राउंड में। अब हम इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर देंगे और यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और अब हम हर एक चेन में एक एक बार बनाएंगे। तीन चेन के ऊपर हमने तीन चेन बना ली और आगे के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाया और अब फिर से हम डबल क्रोशिया ही बनाएंगे हर एक चेन में एक एक बार। तो इसी तरह से ये हमारा राउंड पूरा होगा। देखिए हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लीजिए तो ये आपके थर्टी टू के ऊपर थर्टी टू आ जाएंगे। तो देखिए हमारा तीसरा राउंड पूरा हो गया। हमने हर एक चेन के ऊपर एक एक बार ही डबल क्रोशिया बनाया। अब हम यहाँ से धागा चेंज कर देंगे। तीसरी वाली चेन में क्रोशिया डाल करके इस तरह से अब हम रहने देंगे और यहाँ से वाइट में नोट लगा देंगे और अब हम यहाँ से वाइट धागा स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से। और अब हम यहाँ पर इस दोनों धागों को साथ ले लेंगे और यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और अब वाइट से भी हर एक चेन में हम एक एक बार ही बनाएंगे। हर एक चेन के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशिया हम बनाते जाएंगे और थर्टी टू के ऊपर हमारे थर्टी टू आने चाहिए। आप बनाते वक्त गिनते जाइए। और अब हम जितने भी वाइट राउंड बनाएंगे वो सारे हर एक के ऊपर हर एक ही एक एक चेन में एक एक ही बनाएंगे डबल क्रोशिया और थर्टी टू के हमारे थर्टी टू ही कंटिन्यू रहेंगे, ना ही घटाएंगे और ना ही बढ़ाएंगे। तो इसी तरह से हम इसको बना लेंगे। और ये हमने सोलह से स्टार्ट किया है शुरुआत में, तो आप इसे जीरो से लेकर के थ्री मंथ्स के लिए बनाना चाहते हैं तो आप इसे चौदह से स्टार्ट कीजिए और बाद में हमारे अट्ठाईस हो जाएंगे तो फिर अट्ठाईस के साथ आप कंटिन्यू कीजिए। और हमने वाइट कितने राउंड बनाए हैं देखें, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। तो आप जीरो से लेकर के थ्री मंथ्स के लिए बनाना चाहते हैं तो एक लाइन यहाँ पर कम कर दीजिए। हमने सात बनाई है तो आप यह वाइट छः बना दीजिए और यहाँ पर आप दो कम कर दीजिए तो आपके थोड़े से यहाँ से भी कम हो जाएगा और इसकी लंबाई भी थोड़ी सी कम हो जाएगी। और अगर आप बड़ी बनाना चाहते हैं तो हमने सोलह से स्टार्ट किया, इसके बदले आप अठारह से, बीस से, बाईस से इस तरह से स्टार्ट कर सकते हैं। और बहुत बड़ी बनाना चाहते हैं एक या डेढ़ साल के बच्चे के लिए तो आप ये राउंड बढ़ा भी सकते हैं। ये हमने सात बनाए, इसकी जगह आप आठ भी बना सकते हैं और एक कलर चेंज करने से पहले भी एक राउंड आप और बना सकते हैं। ये हमने तीन बनाया तो कंटिन्यू वाला एक है तो इसके ऊपर एक ए वाला पर्पल फिर से बना सकते हैं, तो चार पर्पल कर लीजिए और इसके बाद ये आठ वाइट कर लीजिए तो दो राउंड आपके वैसे ही बढ़ जाएंगे। तो इसी तरह से अब ये राउंड हम कंटिन्यू करेंगे वाइट सात। तो आप ये बना लीजिए, मैं आपको सातों राउंड करके दिखाती हूँ। सेम जैसे ये वाला हमने ज्वाइंट किया इसी तरह से हम सब राउंड यहाँ पर आकर के ज्वाइंट कर देंगे और इसी तरह से हर एक के ऊपर एक एक बना लेंगे।
तो देखिए हमारा पहला राउंड पूरा हो गया वाइट। इसे हम तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और यहाँ पर तीन चेन बना लेंगे और फिर हर एक के ऊपर एक एक बार डबल क्रोशा बनाते हुए इसी तरह से राउंड करेंगे। तो अब मैं आपको सारे राउंड करके ही दिखाऊंगी वाइट वाले, क्योंकि सेम ये इसी तरह से बनाना है। अब हमें कोई डिफरेंस नहीं करना है। देखिए ये वाला राउंड जैसे हमारा हुआ वैसे हमारे सात वाइट होंगे। तो देखिए हमने सात वाइट राउंड बना लिए हैं देखिए। और अब हम इसको यहाँ पर तीसरी वाली चेन में जॉइंट कर देंगे। स्लिप स्टिच पूरी नहीं करेंगे इस तरह से, सॉरी यहाँ पर धागा डाल करके रहने देंगे। अब हमें धागा यहाँ से चेंज करना है। देखिए हमने पर्पल धागे में नोट लगा दी है और यहाँ पर से हम इस धागे को शुरू कर देंगे और अब हम इस दोनों को खींच लेंगे। और अब हमें यहाँ पर तीन चेन बनानी है और हर एक चेन के ऊपर अब हम हर एक में एक एक बार बना लेंगे जैसे हमने वाइट बनाया है, इसी तरह से सेम हम बना लेंगे। देखिए पहला राउंड हम इसी तरह से बनाएंगे। फिर बाद में जो हमारा पर्पल का राउंड आएगा वो एक बैक पोस्ट और एक फ्रंट पोस्ट, तो इसी तरह से हम इसको बनाएंगे, एक बैक पोस्ट और एक फ्रंट पोस्ट। तो अब हम इसको पहले तो सिंपल सा ये राउंड हर एक के ऊपर एक एक बना लेंगे। देखिए इस तरह से। तो देखिए पर्पल हमारा पहला राउंड पूरा हो गया और इसे भी हम तीसरी चेन में डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे इस तरह से। और अब हम तीन चेन के ऊपर तीन चेन बना लेंगे और इसे इस तरह से, ये जो हमने तीन चेन थी इसी के ऊपर तीन चेन बनाई, तो अगला वाला जो डबल क्रोशिया है इसे हम इस तरह से पूरा उठाएंगे और इसके ऊपर हम फ्रंट पोस्ट करेंगे। देखिए इस तरह से। और अब हम एक बैक पोस्ट करेंगे, इसको हम पीछे से उठाएंगे, देखिए इस तरह से। और फिर से एक फ्रंट पोस्ट करेंगे और फिर से बैक पोस्ट, इसको हम पीछे से इस तरह से उठाएंगे, फिर से फ्रंट पोस्ट, फिर से बैक पोस्ट। तो इसी तरह से ये हमारा पूरा राउंड कंप्लीट होगा। देखिए तो देखिए हमारा पहला राउंड पूरा हो गया। वैसे हमारा पर्पल दूसरा राउंड है, लेकिन बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट का हमारा पहला राउंड था ये। तो हम इसको अब ये हमारा, ये हमने फ्रंट पोस्ट बनाया है लास्ट में, तो अब हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे तीसरी वाली चेन में, और तीन चेन के ऊपर फिर से तीन चेन बना लेंगे और फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट जहाँ पर बनाया था वहाँ पर बैक पोस्ट। तो हर एक के ऊपर हम जैसे हमने बनाया था इसी तरह से हम बनाएंगे इस राउंड में भी। देखिए जहाँ पर फ्रंट पोस्ट है वहाँ पर फ्रंट पोस्ट और जहाँ पर बैक पोस्ट है वहाँ पर बैक पोस्ट। तो एक हम आगे से उठाएंगे और एक हम पीछे से उठाएंगे। तो इसी तरह से ये राउंड हमारा कंप्लीट होगा। ये टोटल हमारा तीसरा राउंड है। तो टोटल हमने ये पांच राउंड बनाए हैं, एक दो और तीन, ये तीसरा हमारा चालू है और बाकी के हम इसके बाद दो बनाएंगे। तो टोटल हमारे पांच राउंड हो जाएंगे और पांचों हमने सेम इसी तरह से बनाया है, कम या ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सिर्फ यहाँ पर बैक पोस्ट के ऊपर बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट। तो इसी तरह से आप पांच राउंड कंप्लीट कर लीजिए, मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो देखिए हमारा पांचवा राउंड पूरा हो गया। हमने टोटल पांच राउंड बनाए, एक दो तीन चार और पाँच, और ये राउंड हमारा पूरा हो गया। इसके बाद अब हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और अब हम हर एक चेन में एक एक बार स्लिप स्टिच करते जाएंगे। देखिए इस तरह से, और थोड़े से लूज हाथ से करेंगे स्लिप स्टिच। इसी तरह से हर एक के अंदर स्लिप स्टिच कर दीजिए इसे। तो इस तरह से एक हमारा ये कॉर्नर का लाइन बन जाएगा। तो इस तरह से आप स्लिप स्टिच कर लीजिए। तो देखिए हमने स्लिप स्टिच बना लिया है पूरे राउंड में। अब हम एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे और अब हम इसकी डोरी बनाएंगे। देखिए इस धागे की हम अंदर की साइड नोट लगा देंगे और अब हमें यहाँ पर डोरी डालनी है ताकि बच्चे के हाथ से निकल ना जाए और आप यहाँ से टाइट कर सके, इसलिए हमने डोरी में मोती भी डाले हैं। तो इसके लिए हम पहले चेन बना लेंगे। हमने चेन बनाने के लिए चौदह नंबर का क्रोशिया लिया है ताकि हमारी चेन थोड़ी सी पतली रहे।
सॉरी, यहाँ पर हमें थोड़ा सा धागा रखना है, यहाँ पर मोती डालने के लिए। तो थोड़ा सा धागा रख करके हमने यहाँ पर हंड्रेड चेन बनाई है। आपको जितनी भी लंबी डोरी रखनी है इतनी आप चेन बना लीजिए। तो ये हमने हंड्रेड चेन बना ली। इसके बाद यहाँ पर भी धागा थोड़ा सा लंबा रख करके हम यहाँ से काट लेंगे, क्योंकि डोरी डालने के लिए हम इस धागे को नीडल में पिरोएंगे तो थोड़ा सा धागा यहाँ पर भी लंबा रखेंगे। और अब हम इस धागे को नीडल में पिरो लेंगे। तो देखिए अब हम इसमें डोरी डालेंगे। यहाँ पर बीच में से ये जो दोनों है इसके अंदर से हम डाल देंगे। देखिए यहाँ पर ये धागा मैंने नीडल में पिरो लिया है और अब हम यहाँ से इसको डाल देंगे इस तरह से। अब हम एक बार एक के जो फ्रंट पोस्ट है इसे छोड़ देंगे, एक हम फ्रंट पोस्ट छोड़ देंगे और दूसरे वाले से नीचे से निकाल देंगे। फिर से एक छोड़ देंगे और अगले वाले में से निकाल देंगे। फ्रंट पोस्ट वाली लाइन हमने ली है। देखिए एक हम छोड़ देंगे और नेक्स्ट वाले में डाल देंगे। एक एक छोड़ करके एक एक के अंदर डाल देंगे। देखिए तो यहाँ पर अब हम इसी तरह से रहने देंगे। और अब हम यहाँ पर दोनों जगह पर हमने जैसे मोती डाला है इसमें दोनों जगह पर हम सेम कर लेंगे खींच करके दोनों साइड। देखिए और अब हम इसमें मोती डाल देंगे। और मोती डालने के लिए हमने क्रोशिया लिया है दस नंबर का। तो इस मोती को हम इस तरह से डाल देंगे। पहले मोती डाल दिया क्रोशिया में, फिर धागा खींच लेंगे तो इस तरह से निकल जाएगा। और यहाँ पर भी इसी तरह से पहले हम क्रोशिया में मोती डाल देंगे और फिर यहाँ पर इसको खींच लेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। और अब हम मोती के पास में एक, एक या दो बार नोट लगा देंगे ताकि ये मोती भी हमारा निकलना चाहिए इसमें से। देखिए इस तरह से बिल्कुल मोती के पास लगानी है, दो बार नोट लगा देती हूँ मैं। देखिए इस तरह से तो दोनों साइड ऐसे कर लीजिए। देखिए तो ये हो गया। अब हम एक्स्ट्रा धागा काट लेंगे।
तो देखिए दोनों दस्ताने बन गए हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। और इसके साथ ये भी, ये पूरे सेट में आप बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा आएगा इसका लुक देखिए। और आप इसे बहुत सारे कलर्स में बना सकते हैं, जो भी कलर्स हो वाइट के साथ सब कलर अच्छे लगते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बाजू में आई बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.